राहुल गांधी की यात्रा के दौरान एक से एक तस्वीरें देखने को मिली। कभी वो कलाकारों के साथ चलते दिखाई दिए, कभी वो डांस करते दिखाई दिए, कभी वो बच्चों के साथ फुटबॉल क्रिकेट खेलते दिखाई दिए, तो कभी दौड़ लगाते पुशअप करते दिखाई दिए। बहुत सारी तस्वीरें अलग-अलग किस्म की उनके साथ में आई हैं और कई तस्वीरें ऐसी भी आती हैं जिसके बाद में उनके साथ खड़े लोग चर्चा का विषय बन जाते हैं और लोग प्रश्न पूछने लगते हैं कि ये कौन है, चाहे वो अभिनेत्रियों को लेकर पूछे गए प्रश्न हो या कई अन्य चेहरों को लेकर पूछे गए प्रश्न हो। ऐसी कई तस्वीरें पहले भी सामने आ चुकी हैं। एक और तस्वीर है जो चर्चा का विषय बन गई है और लोगों के जहन में सवाल आ रहा है कि तस्वीर में दिख रही ये मुक्केबाज कौन है, राहुल गांधी के साथ कौन खड़ा है। हम आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं कि ये क्या तस्वीर है, क्या विजुअल्स हैं। कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की राजस्थान में भारत जोड़ो यात्रा चल रही है। इस यात्रा के दौरान हर दिन कुछ नई तस्वीरें आती हैं। राहुल की यात्रा में अलग-अलग क्षेत्र की कई हस्तियां शामिल हुई। बीते दिनों आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन की तस्वीर भी सामने आई थी। अब राहुल के साथ बॉक्सिंग का पोज देते हुए एक लड़की की तस्वीर सामने आई है जो कि सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रही है। बताया जा रहा है कि यह तस्वीर है बॉक्सर स्वीटी बूरा की। आगे की रिपोर्ट में आपको बताएंगे स्वीटी बूरा कौन है जिनके साथ राहुल बॉक्सिंग का पोज देते दिखाई दे रहे हैं। आपको विजेंद्र सिंह भी याद होंगे, वो भी बॉक्सर हैं, अच्छे बॉक्सर रहे हैं और काफ़ी अंतर्राष्ट्रीय मैचेस में उन्होंने जीत भी हासिल की है। वो भी राहुल गांधी के साथ चलते दिखाई दिए थे, मूंछों पर ताव देते हुए और बॉक्सिंग का पोज देते हुए दिखाई दिए थे। लेकिन यहाँ पर तस्वीर बिल्कुल अलग है क्योंकि एक लेडी बॉक्सर जो है वो राहुल गांधी के साथ दिखाई दी, तो ये तस्वीर चर्चा का विषय बन गई। ये कौन है, इनके बारे में आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं। दरअसल बीते दिनों जब राहुल गांधी राजस्थान के दौसा में भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे थे तो इस दौरान राहुल गांधी के साथ भारतीय कबड्डी टीम के कप्तान दीपक हुड्डा और बॉक्सर स्वीटी बूरा दिखाई दिए। दोनों ने राहुल के साथ यात्रा को आगे बढ़ाया। इस दौरान इन तीनों ने बॉक्सिंग पंच का पोज दिया जो कि सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। आपको बता दें, राहुल गांधी की यात्रा में शामिल हुई बॉक्सर स्वीटी बूरा का जन्म 10 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे को हरियाणा के ग्रामीण हिसार में एक किसान परिवार में हुआ। 2009 में अपने पिता के आग्रह पर बॉक्सिंग में जाने वाली स्वीटी बूरा राज्य स्तर की कबड्डी खिलाड़ी भी थी। बीते नवंबर में एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप में इक्यासी किलोग्राम भार वर्ग में स्वीटी बूरा ने गोल्ड मेडल जीता था। ये चैंपियनशिप जॉर्डन में हुई थी। इससे पहले स्वीटी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई पदक जीतकर देश का नाम रोशन कर चुकी हैं। बॉक्सर स्वीटी बूरा और भारतीय कबड्डी टीम के कप्तान दीपक हुड्डा पति पत्नी हैं। इसी साल जुलाई के महीने में दोनों ने हिंदू रीति रिवाज से शादी की थी। बीते दिनों यानी कि 16 दिसंबर को भारत जोड़ो यात्रा के 100 दिन पूरे होने के उपलक्ष्य में काफ़ी जोर शोर से कार्यकर्ताओं ने उत्साह के साथ में इस दिन को पूरा किया। राहुल गांधी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसके बाद में अगले दिन जब शुरुआत हुई तो दौसा में एक रिकॉर्ड भीड़ देखने को मिली। लाख, एक लाख के आसपास लोग हो सकते हैं, इस तरह का अनुमान लगाया जा रहा है। राहुल गांधी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कई महत्वपूर्ण मुद्दों को एड्रेस किया था। इस दौरान उन्होंने कहा कि 100 दिन यात्रा के हो गए हैं, अच्छा अनुभव रहा। शुरू की यात्रा दक्षिण में सफल होने की बात कही गई। फिर ये कहा गया कि महाराष्ट्र और हिंदी बेल्ट में उतनी सफल नहीं होगी। कहा जाने लगा था कि मध्य प्रदेश में वैसा रिस्पांस नहीं मिलेगा, राजस्थान में नहीं मिलेगा, लेकिन इसके उलट मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, महाराष्ट्र हो, जहाँ जहाँ से यात्रा हिंदी बेल्ट में भी आई है वहाँ पर अच्छा रिस्पॉन्स यात्रा को मिला है। राहुल गांधी ने कहा कि कन्याकुमारी से लेकर राजस्थान तक जमीन से एक बात समझ में आई है कि हमारे कार्यकर्ताओं की कमी नहीं है, लोग कांग्रेस पार्टी से प्यार करते हैं। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र में जो रिस्पॉन्स मिला वो शानदार था। जयपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि हमारी यात्रा राजनीति करने का दूसरा तरीका है, ये गांधी जी का तरीका है। राजस्थान में सबसे अच्छा रिस्पॉन्स है। पार्टी में बयानबाजी और गुटबाजी की बात तो होती रहती। कई मुद्दों पर उनसे सवाल पूछे गए थे जिनके जवाब राहुल गांधी ने यहां पर दिए। राहुल गांधी ने कहा कि हमारी पार्टी में डिक्टेटरशिप नहीं है, हमारी पार्टी में बयानबाजी थोड़ी चर्चा होती है, अच्छी बात है, सिर्फ राजस्थान में नहीं दूसरे राज्यों में भी चलता है, ज्यादा नुकसान नहीं होना चाहिए, पार्टी को नुकसान होता है तो कार्रवाई की जाती है। जनरली विचारधारा है कि पार्टी के लोग बोलना चाहें तो डराकर चुप नहीं कराते। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री, प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह समेत सभी कांग्रेस विधायक भी राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हुए थे। यानी हिमाचल की जीत को भी कहीं ना कहीं 100 दिन पूरे होने के मौके पर दिखाया गया। कुल मिलाकर 100 दिन पूरे होना ये एक तरीके का रिपोर्ट कार्ड था जो राहुल गांधी सामने रख रहे थे। इस सब के बीच में स्वीटी बूरा का ये जो पोज है इसने भी उनकी इस यात्रा को यादगार बनाया, क्योंकि सभी के जहन में प्रश्न आया कि आखिर बॉक्सिंग का पोज देते हुए ये लड़की, ये लोग कौन हैं जो राहुल गांधी के साथ दिखाई दे रहे हैं। तो हमने आपको इस रिपोर्ट में बताया कि ये वो चेहरे हैं जिन्होंने भारत को अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भी कई प्रतियोगिताओं में सम्मान दिलवाया है।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।